नमस्कार किसान भायो मैं चितन चौदरी और आप देख रहे हो किसान सफले आत्रा हम फिर एक बार आपके लिए बहुत ही अची ब्रीड की यह चब गाई लेकर हाजिर हुए है तो कई सारे किसान भायो का फोन आ रहा था कि थोड़ा टाइम हो गया है वीडियो नहीं डाला आ अपने तो आपके लिए गाई है तो यह सामने जो गाई दिये खरेयो यह दूसरी बार बच्चा दिया है और बहुत ही दूद के इसाफ से बहुत ही अच्छी है उसके नीचे मेल काफ है और तीन दिन बच्चा देने में हो चुका है और दूद की कैपिसिटी की बात करें त इतना पूरा दीन का दूध है, बहुत ही अच्छी लाइन की गाय है, किसी भी किसान को लेनी है, तो हमें फॉन कर सकते हो, यह जो सामने गाय देख रहे हो, बलेक और वाइट में, वो भी एक बहुत ही अच्छी है, उसने तीसरी बार अब बच्चा देने वाली है, और उसके नीचे 20 किलो पूरे दिन का दूध है छे से साथ दिन बचा देने में अभी बाकी है तो किसी भी किसान को लेनी है तो हमें फोन कर सकते हो उसकी प्राइस की डिवान की बाद करें तो साइट जार रूपिया हमने प्राइस रखी है लेकिन मौके पर थोड़ा कम कर देगे सभी किसानों को बताना चाहता हूँ कि किमत तो थोड़ी करते है लेकिन बाद में अगर किसी किसान का फोन आता है और लेनी है तो हम थोड़ा प्राइस कम कर देगे यह जो सामने देख रहे हो यह बहुत ही अच्छी लाइन की बच्चडी है तीसरी बार बच्चा देने में अभी तीन से चार दिन बाद करें तो एक टाइम का 14 से 15 किलो जितना दुद निकालती है और अगर किसी किसान को ब्याने के बाद अगर लेनी है दुद निकालने के बाद लेनी है तो भी ले सकते हो पूरे दीन का 30 किलो जितना दुद निकालेगी 100% फुल गरंटी चार थनों की गरंटी मिलेगी और उसकी दुद की के पिस्टी की गरंटी मिलेगी और बहुत ही अच्छी है उसकी आइट बहुत अच्छी है पूरी तरह से वाइट है देख सकते बहुत ही शांदार है यह सभी आपको ऐसी दिखा रहा हूं जो गुजरात महराष्ट तांदरा तामिलाडू सभी जगह सेट हो जाएगी जितनी भी गर्मी हो सभी गर्मी जहल लेगी कभी-कभी ऐसा होता है कि पंजाब की कोई गाई आपके एरिय में शैट नहीं होती ल इसी फुल गेरंटी है क्योंकि हमें किसान है और लेने वाले अभी किसान ही होगा तो उनको भी कोई ऐसा काम करकर देना नहीं है आपके लिए एक साही वाल गाई लेकर आये है थोड़ी देशी है और साही वाल है वह फर्ष्ट लेक्टिसन की है उसने बच्चा दे दिया है उसने नीचे फिमिल काप दिया है तो उसकी दुद की केपिसिटी की बात करें तो भी 5-6 किलो जिनना निकालती है और हमें जो मालूम है तो 7-8 किलो तक जाएगी फर्ष्ट लेक्टिसन में उसने बच्चा दिया है नीचे फिमिल काप दिया है उसकी प्राइस की बात करें तो 45,000 रुपया हमने लगाई है लेकिन मौके पर थोड़ा कम कर देगे यह जो सामने सिंग वाली गाए आप देख रहे हो यह फर्स्ट लेक्टेशन की है आपको यकिन नहीं होगा लेकिन उसकी हाइट उसकी लेवटी और देखकर ऐसा लगेगा कि यह दूसरी तीसरी बार भ लेकिन लेक्टेशन की पाइट उसकी बड़ी हुमर हुई तब गाविन हुई दी इसलिए आपको ऐसा लगेगा कि यह बड़ी गाए है लेकिन किसान भाईयों ऐसा नहीं है यह फर्स्ट लेक्टेशन की गाए है जब हमें मालू है तब 20 किलो दूद निकालेगी ही निकाले उसकी माका दूद का रेकोड बहुत ही अच्छा था और बूट जो शीमन है बूट जो सांड है उसका शीमन हमने दलवाया था तो उसकी फर्स्ट लेक्टेशन की बच्ड़ी है बहुत ही शांदा है उसके थोड़ा सिंग है इसलिए हमने 55,000 रुपिया प्राइस की है और गाया कम हम जरूर कर देगे बहुत ही अच्छी लाइन की बहुत ही अच्छी ब्रीड की गाया आपको दिखा रहा हूँ यह जो गाया आप देख रहा हो यह सभी गाया राजस्टान के सफोज़ुपूरा गाव की है जो स्री गंगा नगर में पढ़ता है और स्टेट है हमारा मॉबाइल नमर पीछे जब आपको पूरा वीडियो देखोगे तो आपको मिलेगा उतके थोड़े थोड़े सिंगे बहुत ज्यादा तो नहीं है यह जो गाई देख रहे हैं उसने बच्चे अभी दे दिया है नीचे किजीए नो दस किलो जितना दूद्ध है अगर कि Si Cat फाईक को लेनी है तो पूरा है निकाल कर 2-3 टाइम दूद्ध च्यक करकर आप ले सकते हो हमारे घर रहने खाने पिने की सभी सगवडा आपको है तो किसी भी किसान को लेनी है तो आप राजस्तान आ सकते हो फोजु बुरा हमारा गाव का नام है और हमारा स्री गंगा नगर में पड़ता है स्टेट है रजस्तान तो किसी भी Гिसान लेनी है तो बहुत ही अच्छी अच्छी ब्रीड की आपको च्थाजिव गाय लेनी है तो भी मिल जाएगी गीर क्रोस गाई लेनी है तो भी मिल जाएगी साहिवाल लेनी है तो भी मिल जाएगी जो ब्रीड आपको चाहिए अकरिट नसरी गाई लेनी है तो भी आपको मेल जाएगी जो भी नसला को लेनी है तो भी आपको मेल जाएगी जिए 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 जि झिल प्योंतों झालीת आ के पसलोग समय के सुपले के लिधल कर्म ठायू जब येको कि लिभ पรमस्तों प्रेख राफज के सानी बना हमनों झाल! झाल? झाल? झाल?